ब्रेक के बाद आपका स्वगत है सोलन के बाईपास चौप पर एक व्यक्ति की संदिद परिस्टिटियों में शौब बरामद हुआ है ये शौब बाईपास पर सड़क के नीचे मिला है जब सड़क से लोग वहां से गुजर रहे थे तो उनकी नजर ही सवग पर पड़ी जिसके बाद उनने पुलिस को सूचित किया और पुलिस ने मौके पर पहुँचकर सवग को कबजे में लेकर उसके पोस्ट माटम के लिए सोलन के एक शेतरी अस्पताल भेज दिया है सोलन के बाईपास में एक व्यक्ति का संग्दिद परिस्टितियों में शव बरामुद हुआ है ये शव बाईपास पर सड़क के कुछ ही दूरी पर मिला है जब सड़क से लोग गुजर रहे थे तो उनकी नजर इस शव पर पड़ी उन्हें तुरंट इसकी सूचना पुलिस को दी और पुलिस ने मौके पर पहुँच को शव को अपने कबजे में ले लिया है और शव को लेकर क्षेतरी अस्पताल में उसका पोस्माटम करवाया जा रहा है पुलिस ये जानने का प्रयास कर रही है कि आकर इस व्यक्ति की मृत्यू कैसे हुई जहां ये शव मिला है वहां पर भी लोगों से पूछ ताज की जा रही है पुलिस अधिक शक अभिशेक यादव ने बताया कि सुबग की समय एक व्यक्ति का शव सप्रून चौक पर मिला है शव नेपाली मूल्क व्यक्ति का बताया जा रहा है जिसकी उमर करीबन 55 वर्ष है शव को कबजे में ले लिया गया है उसका पोस्ट मार्टम करवाया जा रहा है उन्होंने बताया कि अभी तक शव की सिना फत्र नहीं हो पाई है जी आज सुबह एक डेड बोडी मिली है जो की सप्रून चौक के पास रेलिंग के नीचे बोडी मिली है देखने से ये बोडी एक 45 से पचास और 55 साल की उम्र की वक्ति की लग रही है और प्रथम दर्ष्टिया ऐसा लग रहा है कि शायद वक्ति नेपाली मूल का है लाश की शेनाक तभी नहीं हो पाई है और मौत के कारण कर भी अभी कुछ खुलासा नहीं हो पाये किस कारण वे इसके मिलों रही है बोडी का पूस्माटम कराए जाएगा पूस्माटम के बारत ही हम कुछ कह पाएंगेropy के मिलों रहीख कान भी किस वज़ेसे मौत ही तो अभी ये बताबाना मुश्किल है कि रखती कहां था क्या कर रहा था इसका नाम पता भी बताबाना समों नहीं